केला बहुत आसानी से मिलने वाला फल है और इसकी कीमत भी बहुत कम है, सस्ता है, लेकिन ये उतना ही गुणकारी और फ़ायदेमंद है। तो इस वीडियो में हम केले के बारे में आयुर्वेदानुसार इसके मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ क्या है, इसे किसे खाना चाहिए, किसे नहीं खाना चाहिए, इसका हमारे शरीर के वात, पित्त, कफ दोषों के ऊपर क्या असर है, धातुओं के ऊपर क्या असर है और इसके हेल्थ बेनिफिट्स क्या है और नुकसान क्या है, ये सब हम डिटेल में इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये वीडियो एंड तक देखिए। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपकी Dr Jyoti Shreekant, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। तो केला जो है मीठा और हल्का सा कसेला रस का होता है। इसमें गुरु और स्निग्ध प्रॉपर्टीज रहते हैं। गुरु यानी ये पचने के लिए भारी होता है, पचने के लिए टाइम लेता है। स्निग्ध, स्निग्ध यानी ये हमारे शरीर में ल्यूब्रिकेशन पैदा करता है। इसकी तासीर जो है ठंडी रहती है, यानी ये ठंडे स्वभाव का रहता है। ये हमारे शरीर में जो वात पित्त दोष है उनको कम करता है और कफ दोष को बढ़ाता है। जिन लोगों की वात प्रकृति है या फिर जिन लोगों में वात दोष बढ़ा हुआ है वो लोग केले का सेवन कर सकते हैं। वात दोष बढ़ने के कारण शरीर में बहुत सारे लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे कि त्वचा ड्राई हो जाती है, बालों में रूखापन दिखाई देता है, नींद जो है डिस्टर्ब्ड रहती है, या फिर बहुत सारे विचार आना शुरू हो जाते हैं, बहुत सारे थॉट्स आते हैं, या फिर नींद में बहुत सारे सपने आते हैं और जॉइंट्स में कट कट आवाज़ सुनाई देता है। तो ये सारे सिम्टम्स, लक्षण अगर आप में दिखाई दे रहे हैं तो आप केले का सेवन कर सकते हो। केले को Ayurveda में समीरा जीत कहा गया है। समीर यानी वायु या वाता, जीत यानी जीतना, यानी केला जो है वात को कम करता है। इसलिए वात प्रकृति वाले लोग या फिर जिनमें वात दोष बढ़ा हुआ है वो लोग केले का सेवन कर सकते हैं। इसके साथ पित्त प्रकृति वाले लोग भी बनाना का सेवन कर सकते हैं। और वो लोग जिनमें पित्त दोष बढ़ने के कारण शरीर में बहुत ज़्यादा जलन फील होती है, गर्मी फील होती है, या फिर बहुत ज़्यादा पसीना आता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, इरिटेशन रहता है, वो लोग भी केले का सेवन कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं कफ प्रकृति वाले लोग और वो लोग जिनमें कफ दोष बढ़ा हुआ है, तो इन सबको केला जो है अवॉइड करना चाहिए, नहीं खाना चाहिए, क्योंकि केला जो है कफ को बढ़ाता है।
अगर कफा उनके शरीर में ज़्यादा बढ़ जाता है तो कफज व्याधियाँ दिखाई देती है, जैसे कि अग्निमंद होना, नींद ज़्यादा आना, आलस ज़्यादा आना, ऐसी समस्याएं दिखाई दे सकती है। इसके अलावा जो लोग बहुत ज़्यादा मोटे हैं, जिनमें बहुत ज़्यादा चर्बी जमी हुई है या फिर जिनका वेट बहुत ज़्यादा है, वो लोग भी केला अवॉइड करना चाहिए। और इसके साथ जिन लोगों में सर्दी, खांसी, दमा जैसी बीमारियां हैं, उन लोगों को भी केला अवॉइड करना चाहिए। Ayurveda में कच्चा केला और पका हुआ केले के बारे में डिटेल में बताया गया है, जैसे कि कच्चा केला किसे खाना चाहिए, किसे नहीं खाना चाहिए, और पका हुआ केला किसे खाना चाहिए, किसे नहीं खाना चाहिए, सब डिटेल में बताया हुआ है। तो पहले हम कच्चा केला किसे खाना चाहिए, किसे नहीं खाना चाहिए, ये देखते हैं। कच्चे केले को Ayurveda में विष्टम्भी कहा गया है। विष्टम्भी यानी रोकने वाला। तो कच्चे केले का सेवन वो लोग कर सकते हैं जिनको लूज मोशंस हो रहे हैं, पतले दस्त है, बार-बार मोशन के लिए जाना पड़ता है और जिनकी भूख जो है अच्छी है, वही लोग कच्चे केले का सेवन कर सकते हैं। जिन लोगों को भूख नहीं लगती है, जिनकी भूख अच्छी नहीं है, उन लोगों को कच्चा केला अवॉइड करना चाहिए। या फिर जिन लोगों में कब्ज की समस्या है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या है, उन लोगों को भी कच्चा केला अवॉइड करना चाहिए। रक्तपित्त विकारों में यानी शरीर में अगर किसी भी मार्ग के द्वारा खून शरीर से बाहर जा रहा है तो उसको भी रोकने का काम कच्चा केला करता है। इसके साथ साथ शरीर में कहीं पे भी अगर इंजुरी हुई है, मस्कुलर डिस्ट्रोफी है या फिर बोन्स डिजनरेट हो रहे हैं, ऑस्टियोआर्थराइटिस है या फिर वात विकारों में, यानी Ayurveda में जो 80 प्रकार के वात विकारास बताए हुए हैं, उन सभी में कच्चा केला बहुत ही फायदेमंद है। तो कच्चे केले का सेवन कैसे करना चाहिए? तो इसके ऊपर का छिलका निकालकर इसके बारीक बारीक टुकड़े कर कर घी का छोंका देकर इसकी सब्जी बनाकर खानी चाहिए। अब तक हमने कच्चे केले के बारे में पूरी जानकारी ली है। अब देखते हैं पका हुआ केला किसे खाना चाहिए। पके हुए केले को Ayurveda में वृक्ष कहा गया है, वीर्यवर्धक कहा गया है। तो जिन पुरुषों में शुक्र से संबंधित समस्याएं हैं, शुक्राणु कम हो चुके हैं, स्पर्म काउंट कम हुआ है या फिर कमजोरी है, वो लोग केले का सेवन कर सकते हैं। ये शुक्र धातु को बढ़ाने का काम करता है। जिन महिलाओं में सफ़ेद पानी जाता है, पीरियड्स के दौरान बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, थकावट रहती है, वो महिलाएं भी पका हुआ केला ले सकती है।
इसके अलावा जो पका हुआ केला है उसे Ayurveda में बल्य और ब्रह्मणीय कहा गया है, यानी ये हमारे शरीर में जो सप्त धातु है उनका पोषण करती है, उनका ब्रह्मन करती है। और जो लोग जिम जाते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं और जिनकी भूख अच्छी है, उनके लिए एक टॉनिक की तरह काम करता है, वो लोग भी पका हुआ केला ले सकते हैं। तो आइए देखते हैं केला खाते समय क्या सावधानी लेनी चाहिए। अगर आपको केला कितना भी पसंद है फिर भी आपको केला एक से दो ही लेना चाहिए, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना चाहिए। और केला जो है दूध के साथ नहीं लेना चाहिए, क्योंकि दूध और केला दोनों के प्रॉपर्टी जो है गुरु होते हैं, यानी ये दोनों पचने के लिए भारी होते हैं। अगर आप ये दोनों साथ में लेते हो तो ये डाइजेशन के लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, यानी इंडाइजेशन होने के चांसेस रहते हैं, अग्नि मंद हो जाती है। इसलिए दूध और केले का सेवन साथ में नहीं करना चाहिए। इसके अलावा आपको सुबह में यानी 6 बजे से 10 बजे तक के टाइम में केले का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये टाइम जो है कफा का रहता है, जिससे कफा और बढ़ने के चांसेस रहते हैं। लेकिन केला जो है आप घी के साथ ले सकते हो, क्योंकि घी जो है अग्नि को बढ़ाने वाला है, पाचन क्रिया को बढ़ाने वाला है, जिसके कारण आप केला घी के साथ ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। धन्यवाद।